हेलो स्टूडेंट्स, आज हम English में class-7th का लेसन नंबर 7 पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है what fun they had. उन्होंने कितना मजा किया था उनके समय में, ठीक है ना। ये जो लेसन है ये फ्यूचर का एक लेसन है, आने वाले समय का। जैसे यहाँ पर देखिए 2057 लिखा हुआ और अभी चल रहा है जो ईयर जो हमारा चल रहा है वो 2020 चल रहा है, 2020 चल रहा है। और यहाँ पर काफी आगे की बात की जा रही है, फ्यूचर की बात की जा रही है। ये जो लेसन है इसमें आने वाले समय के बारे में बताया गया है कि क्या हो सकता है और जो हो भी रहा है हम आज देख भी रहे हैं, ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, तो फ्यूचर में और भी इससे ज़्यादा हमें चेंजेस देखने के लिए मिल सकता है। ऐसा हो सकता है कि आने वाले समय में कोई स्कूल नहीं होगा। जैसे कि आज मनुष्य, आदमी, ह्यूमन टीचर क्लासरूम में पढ़ाते हैं स्कूल्स में, तो श-, तो शायद ये आने वाले समय में ऐसा नहीं होगा। आने वाले समय में कोई स्कूल नहीं होगा, घर पर ही पढ़ाई होगी, लोग ऑनलाइन स्टडी करेंगे जैसे आज कर रहे हैं। और आने वाले समय में तो शायद ये स्कूल की परिभाषा ही बदल जाए। शायद आने वाले समय में शिक्षक, टीचर पास्ट बनकर रह जाए, पास्ट की कोई वस्तु बनकर रह जाए और ई बुक्स का ही यूज होगा। जैसे आज बुक्स हैं, शायद उनका स्थान ई बुक्स ले लें और काफी कुछ चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। तो ये लेसन भी जो है कुछ इसी तरह से है। ये लेसन भी फ्यूचर की इसमें कल्पना की गई है कि आने वाले समय में किस तरीके से स्कूल्स होंगे। यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर मार्गी है और टॉमी उसके साथ हैं और कुछ और कैरेक्टर्स हैं, तो उनके बीच में क्या होता है, क्या बातें होती हैं, तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं कि क्या होता है आगे। मार्गी के पास एक डायरी है और उस रात उसने कुछ लिखा अपनी डायरी पर, और वो 17 मई की बात है, 2157 की बात है, मतलब फ्यूचर की बात यहाँ पर हो रही है। मार्गी ने कुछ लिखा।
टॉमी को आज एक रियल किताब मिली, मतलब रियल एक हकीकत की एक किताब मिली टॉमी को। यह बुक जो थी वह बहुत पुरानी थी। मार्गी को याद है कि उसके जो ग्रैंडफादर थे उन्होंने उसे एक दिन बताया था कि जब वह एक छोटे, वह जब उसके जो ग्रैंडफादर हैं, किसके, मार्गी के, जब वे एक छोटे बच्चे थे तो उसके ग्रैंडफादर ने उन्हें बताया था कि उस समय जब मार्गी के जो ग्रैंडफादर थे और उसके ग्रैंडफादर ने ये बताया था मार्गी के ग्रैंडफादर को कि उस समय कहानियाँ पेपर में छपी हुई होती थी। टॉमी ने पेज पलटाया। उस पेज, किताब जो थी काफी पुरानी हो चुकी थी और वह उसके जो पेज थे वो काफी झिल्लीदार हो चुके थे, वे थोड़े से पीले से पड़ गए थे और पेजेस काफी मुड़ गए थे और उसके जो, और it was so funny to read words, और यह बहुत फनी सा लग रहा था उन वर्ड्स को पढ़ने का जब वो पेजेस पलटा रहे थे तो। क्योंकि उन्हें सब ये एक फनी सा लग रहा था, क्योंकि आज उन लोग ऐसी किताबें नहीं देखते हैं। आज वो जो कुछ भी पढ़ते हैं ऐसी बुक्स को वो सिर्फ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर देखते हैं। तो ये उन्हें बहुत ही फनी सा लग रहा था, उन वर्ड्स को पढ़ना फनी सा लग रहा था, क्योंकि ये, क्योंकि टॉमी और मार्गी ये दोनों फर्स्ट टाइम ही ऐसी कोई किताब को और उसमें लिखे हुए वर्ड्स को ये फर्स्ट टाइम पढ़ रहे थे, क्योंकि अभी तक उन्होंने ऐसा कुछ नहीं देखा था। टॉमी कहता है कि यह कितना बेहुदा है, बकवास है। जब इनके पास किताबें थी तो इन्होंने इन किताबों को फेंक दिया, इन्हें बर्बाद कर दिया, फिनिश कर दिया। You must have thrown it away. I guess our computer screen must have a million books on it. हमारे और मेरे पास भी ऐसी बहुत सारी किताबें हैं मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर, जिसे मैं तो कभी नहीं फेंकता हूँ, लेकिन ये लोग कैसे फेंक देते हैं। मैंने अपनी किताबों को कभी नहीं फेंका, इस तरीके से कभी भी बर्बाद नहीं किया। जो मार्गी है वो कहती है, सेम विद मी, said Margie. जब वह ग्यारह साल की थी तो उसने उतनी किताबें नहीं देखी थी, ऐसी टेली बुक्स नहीं देखी थी, उतनी टेली बुक्स नहीं देखी थी जितनी कि टॉमी ने देख लिया था। He was thirteen. Tommy was at that time thirteen years. She said, where did you find it? तुमने इस किताब को कहाँ से पाया, ये तुम्हें कहाँ मिली? तो उसने कहा कि मेरे घर से मुझे ये मिली और वह उस किताब को पढ़ने पर बहुत ज़्यादा बिजी था, तो उसने किताब को पढ़ते हुए इशारा किया। यह किस बारे में है? मार्गी ने कहा, उसने कहा कि इट्स अबाउट स्कूल, ये एक स्कूल के बारे में है। तब मार्गी कहती है, मार्गी को स्कूल के नाम से ही डर लगता है। वह डर कर बोलती है, टेंशन से बोलती है, school, what's there to write about school? क्या है स्कूल के बारे में लिखने के लिए? आई हेट स्कूल, मुझे स्कूल से नफरत है, क्योंकि मार्गी स्कूल के नाम से ही उदास हो जाती थी। उसे नफरत थी स्कूल के नाम पर, क्योंकि वह कभी भी स्कूल का नाम नहीं लेना चाहती थी, क्योंकि उसके स्कूल में जो उसके जो मैकेनिकल टीचर हैं वो हमेशा एक एग्ज़ाम के बाद दूसरा एग्ज़ाम, फिर एग्ज़ाम, फिर एग्ज़ाम, जियोग्राफी के ऐसे एग्ज़ाम्स वो एग्ज़ाम पे एग्ज़ाम लेते जाते थे। और मार्गी इससे बहुत ही ज़्यादा बोर हो चुकी थी और वो कुछ अच्छा वह अपना लेवल बेस्ट भी एग्ज़ाम्स में नहीं दे पाती थी अपने टेस्ट में, जिसके कारण उसकी जो माँ थी वो उसे हमेशा चिल्लाती रहती थी, हमेशा उसे चिल्लाती रहती थी उसकी पढ़ाई को लेकर। और उसकी माँ उसे काउंटी इंस्पेक्टर को हेल्प के लिए बुलाती थी, उनके पास उसे लेकर जाती थी। जो इंस्पेक्टर है उनके पास जो मार्गी की मदर है वो मार्गी को लेकर जाती थी। और ये जो इंस्पेक्टर है ये गोल मटोल टाइप के थे, इनकी हाइट ज़्यादा नहीं थी और विद अ रेड फेस, इनका लाल चेहरा था। और इनके पास एक बॉक्स, टूल बॉक्स हुआ करता था, जिनमें वायर्स वगैरह और काफ़ी कुछ सामान से वो बॉक्स जो है वो भरा हुआ रहता था। वह मार्गी के पास आया, उन्होंने स्माइल किया और मार्गी को एक एप्पल दिया। और इसके बाद जो उसके टीचर थे उन्होंने उसे अपने साथ थोड़ी दूर लेकर गए। मार्गी ने सोचा, उसे उम्मीद थी कि शायद वे उसे और समय के लिए लेकर चले जाएं और वे वापस ना आए। कौन? उनके टीचर वापस ना आए, मार्गी के टीचर वापस ना आए।
और इसके कुछ समय के बाद, लगभग एक घंटे के बाद वे लोग वापस आ गए। और जो टीचर था मार्गी का, it was again, he came again with large and black and ugly eyes with a big screen on which the lesson was shown and the question asked. फिर से वो जो लेसन था एक बड़ी स्क्रीन के साथ, फिर से क्वेश्चंस के साथ अपने आए, जिसमें कि फिर से क्वेश्चंस पूछे गए। वही पार्ट वर्क का, होमवर्क का, जो मार्गी जिससे बहुत ही ज़्यादा नफरत करती थी और उसे अपने होमवर्क में उस टेस्ट पेपर को उसे हमेशा लिखना पड़ता था और वह इसकी आदी हो चुकी थी और जो उसका वर्क था उसे लिखना पड़ता था वही पंच कोड के साथ, और जो पंच कोड है उसे सिखाए गए थे छः साल की उम्र में, और मैकेनिकल टीचर जो थे वो उसे और वे मार्क्स को काउंट करने में बहुत ही ज़्यादा फास्ट थे। इसके बाद जो इंस्पेक्टर है वह मुस्कुराए और फिर से उन्होंने मार्गी को के सर को छुआ, उन्होंने अपना काम किया और उन्होंने कहा मार्गी की मदर से कि it's not the little girl girl's fault, यह इस छोटी सी बच्ची की गलती नहीं है मिसेस जोन्स। मुझे लगता है कि जियोग्राफी के जो सेक्टर्स हैं उसमें उन जिन जिन्होंने ये क्वेश्चन पेपर दिया था वो काफ़ी टफ था, वो काफ़ी टफ था और अब उन्होंने इसे अच्छे तरीके से क्या कर दिया है, इसे अच्छे तरीके से सेट कर दिया है और ऐसी चीज़ें अक्सर होती हैं। और अब उन्होंने जो पेपर वो अच्छे तरीके से सेट कर दिया है, लगभग टेन इयर्स के लेवल का उस पेपर को सेट कर दिया है और वो प्रोग्रेस के काफ़ी करीब है, उसकी जो प्रोग्रेस है वो काफ़ी मतलब संतोषजनक है। और अगेन उन्होंने मार्गी को उसके सर को छुआ। मार्गी जो है वो काफ़ी उदास थी।
और उसे आशा थी कि, उसे आशा थी कि उसके जो टीचर हैं वो शायद फिर से वापस ना आए, जो इंस्पेक्टर है वो उन्हें लेकर चले जाएँ, क्योंकि उसे उम्मीद थी कि टॉमी के साथ भी ऐसे ही हुआ था जब उसके एग्ज़ाम्स काफ़ी करीब थे, तब उसे हिस्ट्री में वो टोटल ब्लैंक हो चुका था। तो कुछ इसी तरीके की उसकी भी होप थी, बट ऐसा नहीं हो पाया। टॉमी ने उसके तरफ देखा, मार्गी की तरफ देखा, और because it is not our kind of school, और टॉमी ने कहा कि यह हमारे स्कूल की तरह नहीं है। स्टूपिड, तुम्हें लगता है कि यह हमारे स्कूल की तरह नहीं, ये टोटल अलग है, ये पूरी तरीके से अलग है। This is the old kind of school, यह एक पुराने तरीके का स्कूल है। और वो मैगी को समझाने लगा कि हजारों हजारों साल पहले, सेंचुरीज अगो, कई शताब्दियों पहले, और उसने मतलब गर्व से कहा हजारों हजारों साल पहले, इसे प्रोनाउंस थोड़ा सा प्राउडली उसने बोला, उन वर्ड्स पर केयरफुली वो बोला। तब मार्गी बोलती है, मार्गी थोड़ी सी हर्ट हुई, well I don't know the kind of schools, मुझे नहीं पता है कि किस तरीके का स्कूल है ये और कितनी सदियों पहले की बात है ये, मुझे नहीं पता, इस बारे में कोई जानकारी मुझे नहीं है। और उसने जो किताबें हैं वो रखी और उसने कहा, did they have a teacher, क्या उनके पास कोई टीचर था? तब टॉमी बोलता है, यस अ मैन, हाँ एक आदमी। तब उसने बोला कि एक आदमी, how could a man be a teacher, एक आदमी कोई टीचर कैसे हो सकता है? क्योंकि ये आने वाले फ्यूचर की बात कर रहे हैं, ये लोग आपस में फ्यूचर की बात कर रहे हैं और ये फ्यूचर में ही है कि उस समय पे तो कोई टीचर नहीं होता है, क्योंकि इन्हें ऑनलाइन ही पढ़ाई की जा कराई जाती है और ये कंप्यूटर स्क्रीन पर ही पढ़ाई करते हैं, इन्हें कहीं स्कूल नहीं जाना पड़ता है, ये अपने घर पर ही स्टडी करते हैं। तो इनके लिए बहुत ही हैरत वाली बात थी ये कि कोई आदमी कैसे एक कोई आदमी एक टीचर हो सकता है। तब टॉमी बोलता है, वेल He just told the boy and girls things and gave them homeworks. Well वो बोलता है कि हाँ वो गर्ल्स और बॉयज़ को चीज़ें बताता है अच्छे तरीके से, उन्हें पढ़ाता है और उन्हें होमवर्क देता है और उनसे क्वेश्चन भी करता है। क्वेश्चन के आंसर भी वो उनसे पूछता है। तब वो बोलती है, मार्गी बोलती है कि एक मैन इतना स्मार्ट कैसे हो सकता है? मुझे तो नहीं लगता है कि कोई व्यक्ति इतना स्मार्ट हो सकता है और पूरे काम वो स्वयं ही कर सकता है। तब टॉमी बोलता है, श्योर हाँ होता है। अब तुम मेरे पिता को ही देख लो। My father knows as much as my teacher does. मेरे पिता भी उतना ही जानते हैं जितना कि मेरे टीचर जानते हैं। He can't, a man can't know as much as a teacher. तो मार्गी बोलती कि एक आदमी उतना नहीं समझ सकता है जितना कि कोई टीचर। वो इतना स्मार्ट कैसे हो सकता है? वो उस पर बिलीव ही नहीं कर रही थी। तब टॉमी बोलता है कि नहीं नहीं, वो जानते हैं, वह उतना ही जानते हैं जितना मैं तुम्हें बता रहा हूँ। जितना एक टीचर जानता है, एक आदमी भी उतना ही जानता है। मार्गी उससे आर्ग्यू करने के लिए तैयार नहीं थी क्योंकि उसे उतनी सारी, उतनी ज़्यादा जानकारी नहीं थी। She said, I won't want as a stranger, I won't want a stranger, strange man in my house to teach me. Margie बोलती है, I don't want any kind of stranger at my home to teach me. वो कहती है कि मैं नहीं चाहती कि कोई एक अजनबी मेरे घर पर आए, कोई अजीब सा व्यक्ति मेरे घर पर आए, कोई अजनबी मेरे घर पर आए और मुझे पढ़ाए। टॉमी बोलता है, टॉमी अब यहाँ पर जोर जोर से हंसने लगता है और बोलता है, you don't know much Margie, तुम्हें ज्यादा नहीं पता है Margie. Teacher didn't live with, didn't live in the house. Teacher घर पर नहीं रहते हैं, वे हमारे साथ नहीं रहते। They had a special building, उनकी एक स्पेशल बिल्डिंग होती है, वे एक अलग बिल्डिंग में रहते हैं और सभी बच्चों को वहाँ जाना पड़ता था। टीचर वहाँ हम आ, किसी स्टूडेंट के साथ नहीं रहते थे, उनकी एक अलग बिल्डिंग होती थी और सभी बच्चों को उनके पास पढ़ने के लिए जाना पड़ता था। And all the kinds learn the same thing, और सभी को एक ही तरह की चीजें पढ़नी पड़ती थी।
अगर वे एज में सेम हैं तो वे सेम चीज़ें पढ़ते थे। But my mother says a teacher has to be adjusted to fit the mind of each students. लेकिन मेरी माँ कहती हैं कि एक टीचर को उसके जितने भी स्टूडेंट्स हैं सभी को समझाना पड़ता है, उन सभी का माइंड एडजस्ट करना पड़ता है और हर स्टूडेंट्स को डिफरेंटली टीच करना पड़ता है और सभी को अच्छे से समझाना पड़ता है। Just as the same, just the same, they didn't do it. वे ऐसा नहीं करते, वे उन दिनों ऐसा नहीं करते। If you don't know, if you don't like it, you don't have to read the books. अगर तुम्हें पसंद नहीं है तो तुम यह किताब मत पढ़ो। I didn't say it. तब मार्गी कहती है कि नहीं नहीं, मैंने तो ऐसा नहीं कहा। यहाँ पर जो टॉमी है वो बोलता है कि अगर तुम्हें ये सब पसंद नहीं है, वो उन दिनों की बातों पे तुम्हें विश्वास नहीं है, तो ठीक है, तुम इस किताब को मत पढ़ो। तो मार्गी कहती है कि नहीं, मैंने तो ऐसा नहीं कहा, मैं तो यह किताब पढ़ना चाहती हूँ। उसने बहुत ही जल्दी कहा, मैं उन फनी डेज को याद करना चाहती हूँ, उस फनी स्कूल को याद करना चाहती हूँ कि जहाँ पर वो लोग इकट्ठे जाते थे और वहाँ पर किस तरीके से पढ़ते थे। और उन्होंने थोड़ा सा ही उस किताब को पढ़ा था कि मार्गी की माँ ने मार्गी को बुलाया कि मार्गी, मार्गी स्कूल, अब मार्गी आ जाओ, तुम्हारे स्कूल का टाइम हो चुका है, देखो समय हो चुका है। मार्गी ने देखा और उसने ऊपर देखा और मार्गी ने कहा कि नहीं, नॉट येट मामा, अभी तक समय नहीं हुआ है मामा। तब उसकी माँ कहती है, नाउ सेड मिसेस जोन्स। अब उसकी माँ कहती है and and it's definitely time to Tommy too. और डेफिनेटली टाइम हो चुका है टॉमी के लिए भी, तुम्हारा भी स्कूल का टाइम हो चुका है और टॉमी का भी स्कूल का टाइम हो चुका है। मार्गी टॉमी को कहती है, can I read the book some more with you after school is over. क्या मैं इस किताब को और पढ़ सकती हूँ स्कूल ओवर होने के बाद, स्कूल खत्म होने के बाद? तब टॉमी बोलता है, मे बी, शायद पढ़ सकती हो तुम इसे।
और वह ऐसा कहते हुए वहाँ से सीटी बजाते हुए वहाँ से चला गया और उसने अपनी जो किताबें हैं उसने वहाँ पर अपने आर्म्स के नीचे रख दी। मार्गी स्कूल चली गई। Margie went into the school room और मार्गी भी अपने स्कूल रूम में चली गई। और मार्गी का जो स्कूल रूम था वो उसके जस्ट जो उसका घर था, जो घर है उसका, उसका जो बेडरूम है उसके जस्ट राइट में नेक्स्ट में ही था उसका, मतलब घर पर ही उसका नेक्स्ट रूम था जहाँ पर उसका क्लासरूम था। और वहाँ पर उसके जो मैकेनिकल टीचर हैं वो उसका वेट कर रहे थे, except for Saturday and Sunday, Saturday और संडे को छोड़कर। It was away on at the same time every day because her mother said little girl learn better if you if they student at regular hours. और उसकी माँ कहती है कि तुम अच्छे से पढ़ सकती हो, अगर तुम रेगुलर क्लासेस ज्वाइन करती हो तो तुम अच्छे से पढ़ सकती हो। और उसके स्क्रीन वहाँ पर ऑन हो गई, कंप्यूटर स्क्रीन जो थी मार्गी की वो ऑन हो गई। और वहाँ पर जो उसके मैथमेटिक्स टीचर थे उसके लिए लेसन ऑलरेडी वहाँ पर ऑन था, जिसमें वो बता रहे थे कि उसे, वो उसे बता रहे थे कि addition of proper fractions, please insert yesterday, yesterday's homework in the proper slot. और वे उसे बता रहे थे कि जो यस्टरडे जो होमवर्क था उसे भी प्रॉपर तरीके से प्रॉपर स्लॉट पे इंसर्ट करो। और मार्गी ने वह किया और वह सोच रही थी, she was thinking about the old school schools, और वह पुराने स्कूल्स के बारे में सोच रही थी कि किस तरीके से उसके उसके जो ग्रैंडफादर हैं, ग्रैंडफादर के grandfather was a little boy, जब ग्रैंडफादर के ग्रैंडफादर जब एक छोटे बच्चे थे तो किस तरीके से वह आसपास के एरिए के स्कूल्स में पढ़ते थे, उनके साथ में जो बच्चे थे वो भी उस स्कूल्स में जाते थे, हँसते थे, खेलते थे, चिल्लाते थे, स्कूल यार्ड में खेला करते थे, बैठा करते थे, साथ साथ होमवर्क किया करते थे, एक ही क्लासरूम में पढ़ा करते थे और एक दूसरे का होमवर्क करने में मदद करते थे, कितनी मस्ती किया करते थे। तो वो और साथ में एक ही साथ सभी चीज़ें पढ़ते थे। तो इस तरीके से वह उन पुराने दिनों को याद करती है कि उसके जो ग्रैंडफादर के ग्रैंडफादर वो किस तरीके से होमवर्क किया करते थे, क्या होता था उनके स्कूल्स में, और एक ही साथ आते थे स्कूल, एक ही साथ जाते थे। ये सभी चीज़ें वह सोचती है। और उस समय and the teachers were man and women, और उस समय टीचर जो थे वो मेल और फीमेल, आदमी और महिलाएँ वहाँ पर उस समय पर टीचर हुआ करते थे। लेकिन आज का जो समय है वो मशीनी युग है और आज बच्चों को मशीनों में ही, में ही पढ़ना पड़ता है, कंप्यूटर्स पे ही पढ़ना पड़ता है, घर पर ही उनका स्कूल्स होता है। अब उनके पास कोई हार्ड कॉपी नहीं होती है, बस उन्हें सॉफ्ट कॉपी का ही सहारा लेना पड़ता है। तो ये सभी चीज़ें वो मार्गी जो है वो याद करती है। और उस समय जो मैकेनिकल टीचर है, मैकेनिकल मैकेनिकल टीचर मतलब जो मशीन है वहाँ पर वो फ्लैशिंग कर रही थी, उसकी स्क्रीन पर जो क्वेश्चंस हैं वो फ्लैश कर रहे थे और वो उसे बता रहे थे we add the fractions one by two and one by two. इस तरीके से वो उसे पढ़ा रहे थे उस समय पे। और मार्गी जो है वो लगातार सोच रही थी उन ओल्ड डेज के स्कूल्स के बारे में। She was thinking what fun they must have had in those days. और वे कितना मज़ा किया करते थे उस समय के जो स्टूडेंट्स अपने स्कूल्स में जाया करते थे और वहाँ पर किस तरीके से साथ साथ एक ही क्लास में सभी स्टूडेंट्स पढ़ा करते थे और टीचर उन्हें सभी चीज़ें समझाया करते थे। तो वो ये सभी चीज़ें याद करती हैं। तो शायद आने वाले समय में ऐसा ही होगा कि बच्चे घर पर ही पढ़ेंगे और अपनी कंप्यूटर स्क्रीन्स पर ही पढ़ेंगे वो, और शायद उस समय कोई मेल टीचर नहीं होगा, मे बी उस समय कोई रोबोटिक टीचर हो सकता है जो उन्हें पढ़ाएगा और रोबोट इंसानों की जगह ले लेंगे। तो यही इस लेसन में बताया गया है कि किस तरीके से आने वाले समय में सभी काम मशीनों के द्वारा किए जाएँगे और स्कूल्स भी जो हैं, स्कूल और टीचर का स्थान एक रोबोट ले लेंगे। आई होप स्टूडेंट्स ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा लेसन।